मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है पूर्वी दिल्ली से बीजेपी उम्मीदवार Harsh Malhotra जी। सर, सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई। लेकिन जिस तरह से सर वहां से गौतम गंभीर पिछली बार उम्मीदवार थे, आपको लगता है ये एक चुनौती है सर? क्योंकि इस बार क्योंकि आम आदमी पार्टी भी लगातार सवाल उठा रही है कि बीजेपी को कोई प्रत्याशी नहीं वहां से मिल रहा था, जिसके बाद एक काउंसलर को वहां से टिकट दे दिया गया।
काउंसलर और विधायक को टिकट तो आम आदमी पार्टी ने दिया है और मैं समझता हूं बीजेपी के सामने कोई चुनौती नहीं है। मैं पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से, जो उनका कैंडिडेट है वो विधायक हैं, उनके क्षेत्र की सड़कें बनी हुई हैं, जर्जर हालत में सड़कें हैं, क्या उनके क्षेत्र के लोगों को पीने का साफ पानी मिल रहा है? क्या कोई नई डिस्पेंसरी बनवाई है? हॉस्पिटल को तो छोड़ दें, क्या कोई नया विद्यालय बनाया? गरीब बच्चे रहते हैं वहां पर, वहां झुग्गी पर मकान बनना चाहिए। प्रधानमंत्री जी की योजना है, क्यों नहीं उस योजना को अवेल करके उन्होंने जहां झुग्गी वहां मकान को बनाया?
सर, आप सौ दिनों की योजनाओं की बात कर रहे थे कि सबसे पहले सांसद बनने के बाद आप सौ दिनों में किस किसको काम करेंगे?
मेरे मन में मेरे मन में यह है कि पूर्वी दिल्ली पूर्वी दिल्ली क्षेत्र में जितनी झुग्गियां हैं, झुग्गी क्लस्टर्स हैं, वहां पर मकान बनना चाहिए, क्योंकि वो खाली मकान नहीं है, वो उनको स्वच्छ वातावरण भी देता है, उनको उत्तम स्वास्थ्य भी देता है, साफ सुथरी सड़कें, सीवर ठीक ठाक साफ सुथरी नालियां, पीने का साफ पानी।
सबसे पहले सर किस
इसलिए प्राथमिकता में जहां झुग्गी वहां मकान, झुग्गी वाले क्षेत्रों पर मकान बनाने का पूरा हम बीड़ा उठाएंगे।
सर, पटपड़गंज इलाका जो है वो भी उसी क्षेत्र में आता है। मनीष सिसोदिया जो डिप्टी सीएम है वो फिलहाल जेल में बंद है। आम आदमी पार्टी की ओर से कहा जा रहा है वो भले ही जेल में बंद है, लेकिन उसको हम एक ताकत के रूप में लड़ेंगे और ताकत के रूप में लेंगे और जो चुनाव आ रहा है उसमें हम पूरी जोर के साथ लड़ाई करेंगे।
लड़ाई करनी भी चाहिए, लड़ाई करने में कोई उनको मना नहीं कर रहा है, लेकिन मुद्दा लेकर के जनता के बीच में क्या जा रहे हैं ये बताना चाहिए।
सर, चार सौ पार का नारा है, आपको लगता है कैसे पूरा होगा?
बिल्कुल, NDA इस बार 400 पार करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। प्रधानमंत्री जी की जो गरीब कल्याण की योजनाएं हर सेक्टर के लिए, हर वर्ग के लिए, हर जाति के लिए, हर धर्म के लिए प्रधानमंत्री जी ने दी है, हम वो सब लेकर के जनता के बीच में जाते हैं तो जनता इस बात से बहुत प्रसन्न है और तीसरी बार पुनः आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाएगी। धन्यवाद।
धन्यवाद, धन्यवाद बात करने के लिए। तो साफ तौर से जो Harsh Malhotra है उनका ये कहना है कि प्रधानमंत्री की जो योजनाएं हैं उसको लेकर हम जनता के बीच जाएंगे और लगातार तीसरी बार जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं वो पीएम पद की शपथ लेंगे। कैमरा पर्सन हेमंत के साथ दिव्यांकर तिवारी, ABP news, Delhi.